कि वेलकम बैक टूमाय चैनल कैसे हो आप सब आप बहुत ही बढ़ी आऊंगे आज की उडियो बहुत ही यूनिक एंड इंट्रस्टिंग होने वाली जैसा कि अभी हमारे सामने तो नेक्सॉन का मोस्ट डिमाइंडिंग रिसेंटी लॉंच रेड डार्क एडिशन वेरियंट खड़ा है आज मैं आपको बताने वाला हूं रिजन्स टू बाई नेक्सॉन इन ट्वेंटी त्री और आज की जैन्विन वीडियो हने वाली है ऐसा नहीं कुछ प्रमोशनल वीडियो है मैं टाट कर चलती है तो यह क्यों लेना चाहिए अभी तो देखो 14 लेक्स वाला वीरियंट रेड डार्क जो कि आपको आपको मिल जाता है इंटीरियर भी मैं आपको दिखाई देता हूं कुछ इस टाइप का मिलता है तो सारे रिजन्स एक एक करके बताऊंगा इसलिए वीडियो पर पहले बोनेट ओपन कर लेता हूं वेट काफी जादा है और बोनेट का इसमें आपको मिलता है 1.2 लीटर का रेवेट्रॉन इंजन बेस मॉडल से अब जैसा कि लोग वाइब्रेशन की बात कर रहे थे तो नेक्सॉन का जब बीए सिक्स फेज वन आया था तब से इसका सेल क सेम ले रहे हो आपको यही तर्बो चार्ज इंजन मिलेगा जो 118 PS की पावर पेडियूस करेगा इन 170 NM आफ पीक टॉर्क तो तर्बो चार्ज इंजन आपको थ्री सिलेंटर कंपनी बेस वेरियंट से प्रोवाइड कर रही है तो पावर में तो बिलकुल भी चाहूंगा तर्बो चार्ज इंजन आपको ज़रूर मिलते बट अपर वेरियंट में मिलते हैं अगर आप बेसिक वेरियंट कंसिडर कर रहे तो उसमें काफी कम पावर वाले त्री इंजन एन फोर सिलेंडर इंजन मिलते हैं ब्रीजा देखो गे तो ब्रीजा का 1.5 लिटर का काफी reliable and trusted engine है बट again जहां मैं power की बात कर रहा हूँ, power में आपको ये 3 modes के साथ आती है, eco, city and sports, तो 1.2 liter का next level power produce करता है drive video भी मैं डाल चुका हूँ, इस पर video की link description में डाल दूँगा, powerful engine चारे हो तो ये आपके लिए एक बड़ा reason बन जाती है mileage तो देखो है आपको breeza में जादा बेटर मिलेगा, but power की यहां पर बात कर रहे हैं, जो हमारा second point है वो है इसकी safety, best in segment safety मिल जाती है, जहां टाटा की बात आती है, tiago की बात कर ले, eltros की बात कर ले, nexon की बात कर ले 5 star safety rated cars है यहां पर अगर आप देखोगे न, तो door आप देख सकते हो, काफी weighted है, मतलब bonnet weighted है, तो build qualities related तो आपको बिल्कुल भी compromise नहीं करना पड़ेगा, और जैसा की चल रहा है vocal for local, हर कोई एक safest SUV चाता है अपनी family के लिए, तो safety कि more than seven features मिल जाते हैं, अगर आप nexon की website पे, टाटा की website पे जाके देख लोगे तो आपको detail में उसके बारे में पढ़ने को मिल जाएगा, तो यह second सबसे बड़ा reason बन जाता है nexon लेने के लिए, वह इसकी safety, third reason है इसका best in segment, ground clearance as well as width, 209 mm का आपको यहाँ पर ground clearance मिल जाता है, जो की best in segment मिलने वाला है, अगर आप rural areas के हिसाब से hilly areas, off-roading के लिए लेना चाहरे हो, टकराने जैसा कोई भी इशू नहीं आएगा 209 mm का best in segment, ground clearance, साथी में सबसे जाधा width आपको 1811 mm की width मिल जाती है, जो की इसके competitor से सबसे जाधा है, तो कही न कहीं आपको ground clearance भी काफी जाधा मिलने वाला है, और ground clearance जाधा है न तो आप जब भी अंदर बैठते हो न तो आपको इस big size SUV वाला feel आई जाता है, तो जो हमारा third reason है, वो है इसका ground clearance and width जो की best in segment है, अब next point की और बढ़ते है, वो है interior में, अब देखो यह तो मैं 14 lakhs वाला variant बता रहा हूँ, जो की आपको best in segment features के साथ मिल जाता है, red dark seats है, यहाँ पर ventilated seats आपको मिल जाती है, उसी के साथ आपको यहाँ पर wireless charging बगेरा मिल जाती है, बट एक चीज़ आप observe करोगी, जो की nexon को लेने के लिए एक सबसे बड़ा advantage बन जाती है, वो है इसकी big size SUV वाला interior, अगर आप मेरी grand vitara में भी देखोगे, बाकी cars में भी देखोगे ना, तो यहाँ पर एक छोटा सा हम पर रहता है, इसकी आप height देखोगे ना, तो काफी upright रखा गया है, जो कि आप safari as well as harrier में देखोगे, मतलब यह driver as well as co passenger को एक partition वाली seat बनाता है, जो की बड़ी SUV में feature दिये जाते है, तो यह जो compartmental सेंटर कंसोल, यहाँ तक पूरी height दिये ना, उसके कारण एक big SUV वाला feel आपको अंदर बैठने के बाद आएगा, जो कि आपको कौनसी भी rival car में देखने को नहीं मिलता है, उन सब में हम प्लाइक आप कौनसी मारूती, सुजुकी, sonnet, venue देखोगे ना, तो सब में काफी हम नेक्स फीचर की बात करते हैं, वो इसके हर्मन कारण म्यूजिक सिस्टम, अब देखो टाटा की कुछ कमिया हो सकती है, कुछ खूबिया हो सकती है, वो सारी बाते अपनी जगे, कोन सी भी कार परफेक्ट नहीं होती, सब के अपने pros and cons होते हैं, बट जहां म्यूजिक सिस आपको मिलने वाली है, तो अगर आप एक म्यूजिक लवर हो, तो फिर आपको नेक्सोन में मतलब बिलकुर निराशानी होगी है, आप ऐसा नहीं सोचोगे कि आफटर मार्केट जाके कौन से म्यूजिक सिस्टम या स्पीकर्स अपग्रेड करा लू, तो हर्मन कारण के अब देखो, इतने सारे रिजन्स तो बता दिया, लाइक मैंने आपको इंजन का बता दिया, सेफटी का बता दिया, ग्राउंड क्लियर बता दिया, इंटिरियर में हर्मन कारण बता दिया, वैसे तो बहुत सारे फीचर से बताने के लिए लास रिजन्स करता है सारे कस्टम मरस दाना चाहूँगा कि आपको Nexon क्यों लेना चाहिए वह इसका instrumental cluster अब बेस मॉडल से आपको instrumental cluster इस segment में कौनसी भी गाड़ी प्रवाइड नहीं करती इसमें आपको fully digital instrumental cluster XC model से मिल जाता है बट अगर आप Sonnet Venue and Breeza के सारे variants देख लोगे ना आपको analog ही मिलता है और बाकी में digital आ जाता है अपर वेरियंट्स में बट इसमें आपको base model से provide करा है और यही कुछ reasons थे जो मैं आपको आज की वीडियों बताना चाहरा था अब देखो जिस variant में में बैठा हूं वह भी काफी demand में 14 रूपीस का आता है हलाकि automatic variant अगर आप manual वाला लोग है तो आपको around 1260,000 के round आजाएगा exit on road rise आप चेक आउट कर सकते हो इसमें आपको बहुत सारे features मिल जाते like wireless charging यहाँ पर आपको express cool मिल जाता है जैसे मैं इसे press करूँगा आप देखना windows केसी down होती है एक्सप्रेस cooling on विंडोस में रोल डाउं एन इसी variant में आपको sunroof भी मिल जाता है ventilated seats मिल जाती है इस अपोल स्टी के कारण है अलगी premium feel इसमें देखने को मिल रहा है overall अगर video conclude करे तो guys आपकी totally choice के उपर depend करता है आपको कौन सी subcompact SUV लेनी है because इस budget में आप Krata के basic variants उसके बाद Grand Vitara, Seltos सब पर switch हो सकते हो अगर आपका 14,000,000 का budget है कम budget है तो फिर आपके लिए option तो है बट जहाँ आदेगो conclusion के और बढ़ते तो जहाँ आपको safe SUV चीए, power enthusiast SUV चीए तो आप Nexon की और जा सकते हो बट जहाँ आपको ज्यादा reliable SUV चीए ज्यादा mileage चीए तो फिर आपको Breeza when and only option रहने वाला है वीडियो conclude करते है I hope आपको वीडियो मज़ा आया होगा overall मैं आपको पूरी profile भी check out करा देता हूँ इस वीडियो के थुरू चैनल पर आया हो तो please subscribe कर लेना कुछ भी doubt हो तो बेजिए हो comment में पूछ सकते हो and इस पर मैं एक drive वीडियो भी upload कर चुका हूँ drive impression should you buy an Exxon in 2023 or not अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो वो भी एक बार check out कर लेना सो मिलते हैं ऐसे एक interesting content के साथ